नमस्कार सभी को, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है toppers' choice में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग कवर करने जा रहे हैं English Grammar का एक बहुत ही खूबसूरत सा topic, direct and indirect form of narration. Okay, तो चलिए बिना देर करे हुए शुरू करते हैं आज का topic direct and indirect form of narration. Okay दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग, अ, सिर्फ कर, अ, कवर करेंगे Assertive Sentences को, अ, because, अ, ये जो टॉपिक है थोड़ा सा लेंदी है, तो दो तीन या चार पार्ट में हो सकता है कवर हो। तो आज की वीडियो में हम लोग सिर्फ Assertive Sentences को कवर करने वाले हैं। ओके, चलिए देखते हैं। आ, सबसे पहले दोस्तों ये जानते हैं कि, आ, ये Narration क्या होता है। Narration मीन्स किसी, आ, दूसरे पर्सन के स्टेटमेंट को अपने वर्ड्स में बोलना, किसी दूसरे स्पीकर के, आ, कोट्स को, कोटेशन को, उसके स्टेटमेंट को अपने शब्दों में कहना, यही, आ, वो Narration कहलाता है। ओके, तो ये दो तरह से होता है। The first is direct speech and the second is indirect speech. दोस्तों ये जो Direct Speech होता है ना, ये दो पार्ट में डिवाइड होता है, reporting verb and reported speech. दोस्तों रिपोर्टिंग वर्ब कौन सा होता है, जिसे यहाँ पर लिखा है he said to me, he said to me, उसने मुझसे कहा, he said to me. ये जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये दिस इज रिपोर्टिंग वर्ब, ये रिपोर्टिंग वर्ब कहलाता है। ओके, और यहाँ पर जो दूसरा वाला पार्ट है I am tired, तो हम लोग बोलेंगे रिपोर्टेड स्पीच। ओके, ये जो, अ, रिपोर्टेड स्पीच है ना, ये स्टेटमेंट किसका है, ये स्टेटमेंट किसका है, ही का, he said to me, उसने मुझको बोला I am tired, मैं थक गया हूँ। तो ये वाला जो पार्ट है इन्वर्टेड कॉमा में जो क्लोज है, इसको हम लोग रिपोर्टेड स्पीच बोलेंगे, और जो इन्वर्टेड कॉमा में फ्री होगा उसको हम लोग बोलेंगे रिपोर्टिंग वर्ब। अच्छा, एक चीज और हो सकता है, जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये बाद में भी आ सकती है, ऐसा नहीं है I am tired, अ, ये पहले आ सकता है और he said to me ऐसा है कि बाद में आए। ओके, बट, अ, एक चीज होगा कि जो, अ, ये इन्वर्टेड कॉमा में क्लोज ही होगा, रिपोर्टेड स्पीच अगर पहले भी आएगा तो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ही आएगा, because this is the statement of someone. चलिए अब देखते हैं कि Indirect Speech क्या होता है। Indirect Speech क्या होता है, जो स्टेटमेंट किसी का है, ये जो कोटेशन किसी का है, उसको हम लोग अपने वर्ड्स में लिखते हैं, इनडायरेक्टली लिखते हैं, that's why this is called indirect speech, right. अब यहाँ पर देखिए, he said that he is tired. Okay, he said that he is tired. यहाँ पर कौन टायर्ड है, वो जो बोल रहा है ना स्पीकर, वही टायर्ड है, वही थका हुआ है। ओके, तो Indirect Speech क्या हो जाएगा, he said that he is tired, उसने बोला कि वो थका है। Indirect Speech बोलने का यही, अ, मोटो होता है कि आप जो, अ, स्टेटमेंट है, है ना, उसने कहा है, तो फिर हमको यही बताना है कि ये, अ, जब भी जो प्रोनाउन होगा, जो वर्ब होगा, वो चेंज हो जाता है, इसीलिए चेंज होता है क्योंकि वो स्टेटमेंट उसका है। ओके, जैसे यहाँ पर लिखा है I am tired, मैं थक गया हूँ, लेकिन ये स्टेटमेंट उसका है, तो हमको, अ, उसके स्टेटमेंट को मैं बोल रहा हूँ, तो मैं ये नहीं बोलूँगा उसने बोला कि मैं थक गया हूँ, मैं यही बोलूँगा ना कि उसने बोला कि वो थक गया है। ओके, इसीलिए जरूरत पड़ती है Indirect Speech का। He said that he is tired. Okay, okay, हाँ, ये कंफ्यूजन होगा आपको कि सेड टू टोल्ड में नहीं किया गया। ओके, तो यहाँ पर सेड टू टोल्ड में कर दीजिए, और नहीं भी करते तो ऐसा कोई कंपल्जन नहीं है कि सेड टू टोल्ड में करिए, मी लगा, ये सेंटेंस जो है Indirect Speech में हो गया। चलिए आगे देखते हैं। How to change direct into indirect, कैसे चेंज करेंगे, क्या क्या रूल्स होते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहला जो असर्टिव सेंटेंस होगा उसके रूल्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। The first rule in changing in reporting verbs, reporting verb said to होगा तो उसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे टोल्ड में, और जो सेड सेज टू होगा उसको हम लोग चेंज कर देंगे, राइट, यानी सेड टू टोल्ड और सेज टू टेल्स। ओके, अगर से टू है तो टेल कर देंगे, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट को प्रेजेंट इंडेफिनिट और पास्ट को हम लोग पास्ट में, ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट को पास्ट में। सेड टू है that's will be become told, okay, says to will become tells and say to will become tell, right. आगे देखते हैं, अगर सेड है तो फिर सेड ही रहने देंगे, और सेज है तो फिर सेज ही रहने देंगे, से है तो से ही रहेगा, will say है तो will say ही रहेगा, शैल से है तो शैल से ही। क्योंकि ये तो थी बात किसकी, रिपोर्टिंग वर्ब की। असर्टिव सेंटेंस का जो फर्स्ट पार्ट है, जो इन्वर्टेड कॉमा से पहले होता है, जो फ्री होता है, विदाउट इन्वर्टेड कॉमा के आता है, उसमें हम लोग जो ये चेंज करेंगे। सेड टू टोल्ड में हो जाएगा, सेज टू टेल्स हो जाएगा, से टू टेल हो जाएगा, सेड है तो फिर बाकी चेंज नहीं करेंगे, बस इतना जान लीजिए कि सेज टू आता है या फिर सेड टू आता है, ये जो टू वाला फॉर्मेशन है इसमें हम लोग चेंज कर, राइट। चलिए आगे देखते हैं। रूल नंबर टू इज, ये जो हमारा कनेक्टिंग वर्ड है वो दैट लगेगा, यानी कि कनेक्टिंग वर्ड क्या होता है, सेंटेंस हमारा दो पार्ट में, Direct Speech दो पार्ट में डिवाइड होगा, reporting verb and reported speech. तो इन दोनों सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए एक कनेक्टिंग वर्ड, एक कंजंक्शन का यूज होता है, और वो कंजंक्शन है दैट, जिसको हम लोग यूज करेंगे, जिसको हम लोग लगाएँगे दोनों सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए।
And the third and important rule that is changing in verb. Verb change हो जाएगा, जितना भी प्रेजेंट टेंस है पूरा पास्ट टेंस है। आइए एक एक करके जानते हैं। वर्ब में एस ई एस लगा है या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो सेंटेंस आपका वर्ब के सेकेंड, वर्ब की सेकेंड फॉर्म में चेंज हो जाएगा। ओके, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का अगर सॉरी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का अगर अफर्मेटिव सेंटेंस है तो पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव सेंटेंस हो जाएगा, राइट। अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट का नेगेटिव या इंट्रोगेटिव है तो पास्ट इंडेफिनिट का नेगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव हो जाएगा। जैसे कि डू या डज है तो डिड के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग जाएगा, ठीक है। डज नॉट है तो डिड नॉट हो जाएगा, डू नॉट है तो ओके डिड नॉट हो जाएगा। And the third rule is is am are will become was were. Okay, is am are की जगह पर चेंज कर दीजिए और लगा दीजिए वाज वर। ये पास्ट का कंटिन्यूअस टेंस है, प्रेजेंट का कंटिन्यूअस टेंस है, चेंज कर देंगे किसमें, पास्ट कंटिन्यूअस में। And the next is has and have. Okay, present का perfect, present perfect will become past perfect, यानी कि हैज हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में हमको चेंज कर देना है। And the next rule is verb की सेकेंड फॉर्म। अब हम लोग आ गए किसमें, पास्ट इंडेफिनिट में। पास्ट इंडेफिनिट में अगर कोई Direct Speech है, जैसे कि वर्ब की second form did plus verb की फर्स्ट फॉर्म आता है तो चेंज कर देंगे उसकी जगह पर हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। दैट मीन्स अगर सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में है तो उसको हम लोग चेंज कर देंगे पास्ट परफेक्ट में। Next rule is was were will be change into had been plus verb की थर्ड फॉर्म, राइट। यानी कि वाज वर है तो उसकी जगह पर हम लोग हैड बीन का इस्तेमाल करेंगे प्लस वर्ब की third. Okay, next is had है तो फिर हैड ही रहेगा, कोई भी चेंज नहीं करेंगे, हैड हैड में ही रहेगा। विल और शैल, ओके, विल और शैल है तो वुड एंड शुड में चेंज हो जाएगा। And the next is can और मे विल बिकम कुड और माइट। पूरा का पूरा जो सिस्टम है वर्ब का फॉर्मेशन है प्रेजेंट से चेंज हो जाता है पास्ट में। Okay, let's see the examples. Changing in other words. Example के पहले थोड़ा सा देख लेते हैं, कुछ अदर वर्ड्स हैं जो कि चेंज होते हैं, जैसे कि दिस है दैट में चेंज हो जाएगा, दीज है दोज में चेंज हो जाएगा, हेयर है देयर में चेंज हो जाएगा, नाउ है देन में चेंज हो जाएगा, today change into that day, okay, and tonight change हो जाएगा दैट नाइट में, yesterday the previous day and tomorrow change हो जाएगा द नेक्स्ट।
अब देखते हैं examples. The first example is on your screen. He said to me she writes. He said to me she writes. Okay, कैसे करना है? He said to me, जो पहला चेंज है, द फर्स्ट चेंज आपको करना है रिपोर्टिंग वर्ब में, राइट? रिपोर्टिंग वर्ब यहाँ पर है, दिस इज रिपोर्टिंग पार्ट। तो रिपोर्टिंग वर्ब में जो सेड टू है उसकी जगह पर हमको इजिली चेंज कर देना है told. Okay, he said to me change हो जाएगा, he told me. And, uh, next rule is, ये जो कनेक्टिंग वर्ड यहाँ पर इस्तेमाल करना है हमको, ये दो पार्ट है ना, रिपोर्टिंग वर्ब वाला पार्ट और ये रिपोर्टेड स्पीच वाला पार्ट, दोनों को जोड़ना है और ये इन्वर्टेड कॉमा को हटा देना है, इसकी जगह पर हमको दैट लगा, he told me that. Okay, she third person का प्रोनाउन है, चेंज ही नहीं होगा, प्रोनाउन चेंज करना आगे देखेंगे। ओके, तो शी और राइट्स वर्ब में एस एस लगा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है, चेंज हो जाएगा किसमें, पास्ट इंडेफिनिट में, यानी कि एस या ई एस चेंज हो जाएगा वर्ब के सेकेंड फॉर्म में। ओके, तो राइट्स का second form wrote. He told me that she wrote. Let's see the next example. Kriti and Kavya play together, I said. Okay, यहाँ पर रिपोर्टिंग वर्ब बाद में है, रिपोर्टेड स्पीच पहले है, रिपोर्टेड स्पीच पहले है और इन्वर्टेड कॉमा में बंद है। ओके, तो दोस्तों जब हम Indirect Speech करेंगे तो रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग वर्ब को ही पहले लाएँगे। I said से हम इसको स्टार्ट करेंगे। I said that, okay, connecting word लगा दिया। And the next rule, verb की फर्स्ट फॉर्म प्ले है तो ये चेंज हो जाएगा यहाँ पर प्लेड में। सॉरी मिस्टेक है थोड़ा सा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चेंज हो जाएगा वर्ब के सेकेंड फॉर्म में। I said that Kriti and Kavya played together. And the next example, he said to me Ananya has finished her work. He said to me Ananya has finished her work. दोस्तों जब भी आप Direct से Indirect Speech में चेंज कर रहे हैं किसी सेंटेंस को, सबसे पहला जो काम आप करिए वो देखिए इन्वर्टेड कॉमा में जो क्लोज्ड है, यानी कि दैट, uh, पार्ट ऑफ कौन सा, uh, कौन सा पार्ट, रिपोर्टेड स्पीच, उस पा-, उस स्पीच को, रिपोर्टेड स्पीच को आप पहले देखिए कि कौन सा उसमें टेंस है, उसके बाद सेंटेंस को स्टार्ट करिए। ओके, तो यहाँ पर हमने देखा ये जो रिपोर्टेड स्पीच है ये है हमारा पास्ट का uh, कौन सा, has finished. Okay, present perfect, Ananya has finished her work. Sentence हमारा प्रेजेंट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा पास्ट परफेक्ट में। Ananya told me that, he so, uh, he told me that Ananya had finished her work. Okay, बाकी कोई इसमें ज़्यादा चेंज नहीं करना है, वही रिपीटेड रूल्स हैं। सेड टू की जगह पर टोल्ड कर देना है, कनेक्टिंग वर्ड दैट लगा देना है, हैज़ की जगह पर सिर्फ आपको चेंज करना है, हैड में बस सेंटेंस चेंज हो गया। Okay, next is I said she went. अब ये सेंटेंस का हमने देखा कि जो रिपोर्टेड स्पीच है ये पास्ट इंडेफिनिट है, पास्ट इंडेफिनिट है यानी कि वर्ब के सेकेंड फॉर्म में, वर्ब के सेकेंड फॉर्म में है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगा हुआ है। इसकी जगह पर हम according to rule had plus verb की थर्ड फॉर्म लगा देंगे। I said that she had gone. Okay, let's see next example. He said to me they will play a friendly match. He said to me they will play a friendly match. तो they will play a friendly match, ये सेंटेंस हमारा है फ्यूचर इंडेफिनिट पे, will चेंज हो जाएगा वुड में और कनेक्टिंग वर्ड दैट लगा लग जाएगा और सेड टू चेंज हो जाएगा टोल्ड में। तो he told me that they would play a friendly match. Okay, यहाँ पर जो विल है ये चेंज हो रहा है किसमें, विल चेंज हो रहा है वुड में। Next, Kaveri will not go tomorrow, mom said. नहीं, मॉम ने बोला कि का, कावेरी कल नहीं जाएगी। Kaveri will not go tomorrow. Sentence में चेंज क्या करना है, ये जो हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है ये बाद में लिखा हुआ है, रिपोर्टिंग वर्ब को हम लोग पहले ले आएंगे, ये मॉम सेट ये वाला पार्ट तो हम लोग पहले ले ओके, और ये जो रिपोर्टेड स्पीच है Kaveri will not go tomorrow, ये है रिपोर्टेड स्पीच, इसको बाद में रखेंगे। अच्छा, एक चीज और, ये सेंटेंस हमारा किस में है, will not go, will not go tomorrow, will किस टेंस का है भाई, फ्यूचर का इंडेफिनिट। ओके, तो विल चेंज हो जाएगा वुड में, टुमारो हो जाएगा द नेक्स्ट डे। ओके, तो mom said that Kaveri would not go the next day. Mom said that Kaveri would not go the next day. चलिए देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल। Direct स्पीच में दिया है she said Mister Verma is absent today. She said Mister Verma is absent today. Okay, ये sentence is absent today, is जो है वो वाज में चेंज हो जाएगा, टुडे चेंज हो जाएगा दैट डे में। बिल्कुल इजी सा है, डिफिकल्ट नहीं है। She said that Mister Verma was absent that. Next example is on your screen. No one can solve this sum, said the teacher. यहाँ पर भी वही सिचुएशन है, रिपोर्टेड स्पीच पहले आ गया है, रिपोर्टिंग वर्ब बाद में आया है। तो the teacher said that, okay, no one can की जगह पर हो जाएगा कुड सॉल्व और दिस की जगह पर दैट। ओके, तो the teacher said that no one could solve that sum. Teacher ने बताया कि उस सवाल को कोई भी नहीं हल कर सकता।
ओके, आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि किसी भी सेंटेंस का जो प्रोनाउन होता है वो प्रोनाउन चेंज होता है। ओके, तो वो कैसे चेंज होता है, ये क्या रूल्स हैं, ओके, देखेंगे next video. Thanks for watching.